धौलपुर, राजीव गांधी ग्रामीण एवं शहरी ओलंपिक खेल का जिला स्तरीय आगाज जिला कलेक्टर अनिल कुमार अग्रवाल के मुख्य आतिथ्य में आरएससी मैदान पर संपन्न हुआ। कार्यक्रम की शुरुआत विधायक धौलपुर शोभारानी कुशवाहा की औपचारिक उद्घोषणा के साथ हुई। उन्होंने खिलाड़ियों को खेल भावना से खेलों में भाग लिए जाने की शपथ दिलाई। उन्होंने कहा कि खेल हमें आपसी मेल एवं सद्भाव का मंच प्रदान करते हैं एवं शारीरिक और मानसिक विकास के साथ सर्वांगीण विकास में अहम भूमिका निभाते हैं। कार्यक्रम में उद्बोधन देते हुए जिला कलेक्टर अनिल कुमार अग्रवाल ने कहा कि राज्य सरकार ने महसूस किया कि प्रदेश को किस प्रकार शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ बनाया जा सकता है। इसी को लेकर राज्य सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण एवं शहरी ओलंपिक खेलों के आयोजन की शुरुआत की है। गांव-गांव, ढाणी ढाणी, शहर की गली गली से खेल प्रतिस्पर्धाओं में लोगों ने बढ़ चढ़कर पंजीकरण कराया है। उन्होंने कहा, युवाओं के साथ अधेड़ और बुजुर्गों में भी ओलंपिक खेल को लेकर उत्साह देखा जा रहा है। बेटियां और महिलाएं भी इसमें भागीदारी निभा रही हैं। जिले की प्रत्येक पंचायत मुख्यालय और शहरी क्षेत्रों में क्लस्टर स्तर पर राजीव गांधी ग्रामीण एवं शहरी ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। जिला कलेक्टर ने बताया कि जिले में ग्रामीण ओलंपिक खेलों के लिए जिले की एक सौ अट्ठासी ग्राम पंचायतों में कुल दस हजार तीन सौ चौंसठ टीमों का एवं शहरी ओलंपिक खेलों में जिले के सभी नौ क्लस्टर्स में तीन हजार दो सौ उन्यासी गठन किया गया है, जिसमें ग्रामीण ओलंपिक खेलों में एक लाख आठ हजार आठ सौ अट्ठासी एवं शहरी ओलंपिक खेलों में कुल उनतीस हजार छह सौ पैंतीस खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। उन्होंने बताया कि ग्रामीण ओलंपिक खेलों में कबड्डी के लिए चार हजार तेईस टीम, खो खो के लिए बारह सौ, वॉलीबॉल के लिए सात सौ बाईस, रस्साकसी के लिए दो हजार चार सौ तीस, टेनिस बॉल क्रिकेट के लिए चौदह सौ तैंतीस, शूटिंग वॉलीबॉल के लिए दो सौ इक्यानवे, फुटबॉल के लिए दो सौ चौंसठ टीमों का गठन किया गया है। वहीं शहरी ओलंपिक खेलों में कबड्डी के लिए चार सौ छियासी टीम, खो खो के लिए दो सौ सत्तावन, वॉलीबॉल के लिए एक सौ चालीस, टेनिस बॉल क्रिकेट के लिए चार सौ तिरसठ, बास्केटबॉल के लिए सैंतालीस, फुटबॉल के लिए दो सौ सैंतालीस टीमों।